Hi guys, I hope you are doing great. हम लोग बात करें हमारे daily current affairs सेशन की, जो सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है हमारे दोनों चैनल्स पिनेकल फ्रंटियर आईएएस पर। हम लोग कवर कर रहे हैं 28 फरवरी से 6 मार्च 2022 के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉप 35 एमसीक्यूज को। हमारे दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स फ्रंटियर आईएएस और S S G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन देखो, सेबी अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब था option number D Madhabi Puri Buch. Next देखो, कैबिनेट ने कितने करोड़ रुपए के बजट के साथ पांच साल के लिए आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के कार्यान्वयन को मंजूरी दी है? तो इसका सही जवाब था ऑप्शन नंबर बी 1600 करोड़ रुपए। नेक्स्ट है, चंद्रभान ख्याल ने किस भाषा में साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 जीता है? तो इसका सही जवाब था option number B Urdu. Next है, अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2022 में भारत का रैंक क्या है? तो इसका सही जवाब था ऑप्शन नंबर बी 43। नेक्स्ट है, दुनिया की सबसे खूबसूरत इमारत म्यूजियम ऑफ द फ्यूचर किस शहर में खोला गया है? तो इसका सही जवाब था option number B Dubai. Next है, मैक्सिकन ओपन 2022 का पुरुष एकल खिताब किसने जीता है? तो इसका सही जवाब था option number A Rafael Nadal. Next है, भारत सरकार ने किस देश से भारतीय नागरिकों के लिए ऑपरेशन गंगा नामक एक निकासी मिशन शुरू किया है? तो इसका सही जवाब था option number D Ukraine. Next देखो, किस खेल महासंघ ने व्लादिमीर पुतिन को मानद अध्यक्ष के रूप में निलंबित कर दिया है? तो इसका सही जवाब था option number D International Judo Federation. Next है, रक्षा मंत्रालय ने किस पहल के तहत पेंशन सेवाएं प्रदान करने के लिए CSC e governance services India limited के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका सही जवाब था ऑप्शन नंबर सी स्पर्श। नेक्स्ट देखो, यूक्रेन के लिए संयुक्त राष्ट्र संकट समन्वय के रूप में सेवा करने के लिए सहायक महासचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, करेक्ट आंसर इसका option number B Amin Awad. Next देखो, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने किस शहर में एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन देवायतनम भारतीय मंदिर वास्तुकला का एक ओडिसी आयोजित किया है? तो इसका सही जवाब था option number C Hampi Karnataka. Next देखो, हाल ही में एक मकड़ी की प्रजाति का नाम नरसिंह मेहता के नाम पर रखा गया, उन्हें किस राज्य का आदि कवि माना जाता है? तो इसका सही जवाब था option number B Gujarat. Next देखो, करकट्टम किस राज्य का प्राचीन लोक नृत्य है? तो इसका सही जवाब था ऑप्शन नंबर सी तमिलनाडु।
नेक्स्ट देखो, आदिवासी कांग्रेस नेता हेमानंद बिस्वाल का हाल ही में निधन हो गया, वह किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे? तो इसका सही जवाब था option number B Odisha. Next देखो, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में पहली अश्वेत महिला के रूप में किसे नामित किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर है इसका option number A Ketanji Brown Jackson. Next देखो, बोल्ट्जमान पदक से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? अगेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर है इसका option number B professor Deepak Dhar. Next देखो, ब्रिटेन का प्रतिष्ठित नाइटिंगेल पुरस्कार जीतने वाले पहले पुरुष नर्स कौन बने हैं? तो इसका सही जवाब था option number C Daniel Vijayraj. Next है, कौन सा देश दुनिया का पहला देश बन गया है जिसने प्लांट आधारित कोविड 19 वैक्सीन के उपयोग को अधिकृत किया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर है इसका option number A Canada. Next देखो, मराठी भाषा गौरव दिवस किस प्रसिद्ध लेखक की जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब था option number C Vishnu Vaman Shirwadkar. Next देखो, पैरा तीरंदाजी विश्व चैंपियनशिप के व्यक्तिगत वर्ग में रजत पदक जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो इसका सही जवाब था option number D Pooja Jatian. Next देखो, एक भारत श्रेष्ठ भारत के तहत किस मंत्रालय ने भाषा प्रमाण पत्र सेल्फी अभियान शुरू किया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी शिक्षा मंत्रालय। नेक्स्ट देखो, जन औषधि सप्ताह कब से कब तक मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब था ऑप्शन नंबर सी एक से सात मार्च। नेक्स्ट है, नैक की कार्यकारी समिति के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब था option number A professor Bhushan Patwardhan. Next देखो, किस राज्य ने युवाओं को कौशल प्रदान करने के लिए नान मुधालवन योजना शुरू की है? तो इसका सही जवाब था option number B Tamil Nadu. Next है, जुनेद कमाल अहमद को किस अंतर्राष्ट्रीय संस्थान में संचालन उपाध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब था ऑप्शन नंबर डी विश्व बैंक। नेक्स्ट देखो, निम्नलिखित में से राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग का नया आदर्श वाक्य कौन सा है? तो इसका सही जवाब था ऑप्शन नंबर बी भविष्य रक्षिते रक्षिते। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से Gujarat international finance tech city में कार्यालय खोलने वाला पहला अंतर्राष्ट्रीय संस्थान बन गया है। तो इसका सही जवाब था option number C new development bank. Next है, भारत सहित कितने देशों ने 2 मार्च को संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा में प्लास्टिक प्रदूषण संकट को समाप्त करने के लिए एक ऐतिहासिक प्रस्ताव पर हस्ताक्षर किए? तो इसका सही जवाब था ऑप्शन नंबर सी 175। नेक्स्ट है, इकतीसवें दक्षिण पूर्व एशियाई खेलों की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो इसका सही जवाब था ऑप्शन नंबर सी वियतनाम।
नेक्स्ट है, भारतीय वायुसेना आईएएफ 7 मार्च को किस राज्य में वायु शक्ति अभ्यास का संचालन करेगी? तो इसका सही जवाब था option number A Rajasthan. Next है, भारत की पर्यावरण रिपोर्ट 2022 के अनुसार 2030 एजेंडा के रूप में अपनाए गए 17 एसडीजी लक्ष्यों पर भारत का रैंक क्या है? तो इसका सही जवाब था ऑप्शन नंबर बी 120। नेक्स्ट है, भूमध्य सागर और काले सागर के बीच रूसी युद्धपोतों के आवाजाही को सीमित करने के लिए किस देश ने मॉन्ट्रियक्स कन्वेंशन को लागू करने का निर्णय लिया है? इंपॉर्टेंट डिसीजन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी तुर्की। नेक्स्ट है, सरकार ने 2021-22 से डैश की अवधि के लिए अम्ब्रेला योजना relief and rehabilitation of migrants and repatriates को जारी रखने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। तो इसका सही जवाब था ऑप्शन नंबर सी 2025 से 26। नेक्स्ट देखो, वैज्ञानिकों ने किस देश में यिलान क्रेटर नामक दुनिया के सबसे बड़े इंपैक्ट क्रेटर की खोज की है? तो इसका सही जवाब था ऑप्शन नंबर बी चीन। लास्ट क्वेश्चन देख लो आज के सेशन के लिए। कोनेरू हम्पी के बाद सीनियर राष्ट्रीय शतरंज चैंपियन बनने वाली पहली किशोरी कौन बनी है? तो इसका सही जवाब था option number B Divya Deshmukh. बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट डेज एंड थीम्स की। तो नेशनल साइंस डे 28 फरवरी, थीम थी इसकी integrated approach in S N T for a sustainable future. दुर्लभ रोग दिवस फरवरी का अंतिम दिन, इस वर्ष के लिए थीम है शेयर योर कलर्स। भारत में राष्ट्रीय प्रोटीन दिवस 27 फरवरी, इसकी थीम थी फूड फ्यूचरिज्म। नागरिक लेखा दिवस 2 मार्च, शून्य भेदभाव दिवस 1 मार्च, इस वर्ष के लिए थीम है remove laws that harm, create laws that empower. विश्व वन्यजीव दिवस 3 मार्च, इस वर्ष के लिए थीम थी recovering key species for ecosystem restoration. राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस 4 मार्च, इस वर्ष के लिए थीम है nurture young minds, develop safety culture. बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स एंड ऑथर्स की। उंगलिल ओरुवन वन अमंग यू तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर एम के स्टालिन की आत्मकथा है। The millennial Yogi, a modern day parable about reclaiming one's life, Deepam Chatterjee. The founders, the story of PayPal and the entrepreneurs who shaped Silicon Valley, Jimmy Soni. और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you so much. I will see you in my next session.